नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर होश्यारपुर के दस्वहा शित्र के गाउं कोलिया में एक व्यक्ति का शब घर के बरामदे से हुआ बरामत पुलिस सत्या की जता रही आशंका पठानपुट के रावी दरिया में पांच दिन पहले निपाली युवक का शब फूल कर आया उपर गोताखोरों ने शब को निकाला बाहर गुर्दासपर पुलिस ने अलग अलग जगों से तीन अरुप्यों को किया कबू एक किलो चार सो भीस ग्राम हैरोईन एक पिस्तॉल मैगजीन बार हैं चिंदारोंद और एक गाड़ी की बराम अरभ हल्चर विस्तार से खुश्यारपुर के दसूफा श्यत्र के गाउं कोलिया में एक व्यक्ति का श्रव उसके घर के बरामदे से मिला है इस घट्ना का पता सुवह तब चला जब मृतक की पतनी अपने कमरे से बाहर निकली जिसने अपने पती का श्रव दिखा और पड मृतक की पहचान बूटी राम के रूप में हुई है मिली जानकारी की मताबिक मृतक गाउं में मजदूरी करता था मृतक के चहरे पर गहरे जक्मों के इलावा घर के एक खंबे पर भी खून के दब्बे देखी गए हैं तो वही घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके प मृतक की चाहिए जो भी जोपा लगा हैं लोगो नहीं पर आपड़ी जानगा उन आपके बूटी राम देखाए हैं उसे वह तो आपके दिखे आगे सारा तव्सिया कीता है आप आपके बिलकुल वार्ड यह बंदेरा मृटर किता गया बग्किए और दर्जिकार कही इन्वेस्टिशिकार कुछ दिन पहले पठान कोट से सटे रावी दरिया में एक निपाली युवक डूप गया था जिसे ढूंडने के लिए काफी कोशिश की जा रही थी आखिरकार युवक की लाश पानी से फूल कर उपर आ गई जिसके बाद शव को दरिया से बाहर निकाला गया वहीं जब इस समंद में स्टेट अवाडी गोताखोर पटवारी फते सिंग से बात की गई तो उन्होंने बताया कि एक मैई को उन्हें युवक के डूबने की खबर मिली थी जिसे काफी ढूबने की कोशिश की गी थी लेकिन वे नहीं मिला आखिरकार युवक का शव पानी में तैकता हुआ दिखाई दिया जिसकी जानकरी स्थानिये लोगों द्वारा उन्हें दी गई उन्होंने का कि स्थानिये पुलिस को इसकी सूचना दे दी गी है औ अब पुलिस त्वरा आगे की कारवई की जा रही है गुर्दासपुर जिरा पुलिस ने अलग अलग जगों से तीन आ रूपियों को कबू कर बड़ी मात्रा में है रोइन हत्यार और गाड़ी बरामत की है इस समंद में जानकर देते हुए एससपी गुर्दासपुर दयामा हरीश कुमार ने बताया कि नश्य के किलाफ चलाई की मुहिम के तहत गत दिवस गुप्त सूचना के अधार पर सरब जीत सिंग उर्फस साबू निवासी गाउन नमा कटड़ा कला नौर के घर रेट की जिससे फुलिस पार्टी निकाबू कर लिया इस दोरान आरोपी के पास से एक किलो हैरोईन बरामत की गी जिसके बाद आरोपी के खिलाफ थाना कला नौर में एंडी पिया सेक्ट के तहत मामला दर्च किया गया उन्होंने बताया कि प्राथमे की जाच में आरोपी से सक्ती से पूछताच करने पर एक पिस्टॉल एक मैगजीन और बार हैं जिन दारोण भी बरामत किये गे इसी तरह फुलिस पार्टी ने मलिया मोड पर नाके के दोरान एक स्विफ्ट डिजायर कार को संदे के आधार पर रोक कर जब उसकी तलाशी ली तो कार सवार हरप्रिट सिं और भी खुलासे होने की संभावना है सब्सक्राइब करें अपने पुराने लिंक्स शुरू कर दे हुए दुबारा स्मगलिंग कारूबार जिड़ा वो शुरू किता सी जिस्दी इंफर्मिशन मिलन ते पुलिस ने स्विफ्ट एक्शन लिया ते जदो तलाशी किती गई तो दो पैकेट जेड़े हैं पांसो प सब्सक्राइब करते हैं तो देवेचे लिंक सेगे पाकिसान-based smugglers जेना नो जेना दे थूए smuggling काम करदा सी उन भी ऐओ यह बन्याद इनाल इन टूच होया है जिस करके रिकोल कंसाइन्मेंच आया सी जिन्नों अगे फर्दर दुझे बन्यान देना सी अगे पांसे नाला कुरियर हुने हैं वो व्यक्ति सीगे उने भी इसानों पुलिस रमान मिली है आसे इनों प्रॉपर पोच्छिच करके आइडेंटिफाइब करांगी के व्यक्ति कौन है यह ते अगे किसनों लेना चांदा से इस तो अलावा छे पांच दो अजार चौबिस नो एक और जडी मल है और दो बंदे हर्पी सिंग उर्फ हैपी है और वासी मल्यांदाई है और दूचा वेक्ति है जतिंदर सिंग वासी शाप पुरकंडी दा जो तारागर्दा है इना दे कुलों 420 ग्राम है रोइन दा एक पैकेट मिलिया है यही स्मगलिंग दे विच एक्टिवली इंवाल है तो आगे इना नो उस चीज दी ड्रग मनी है वो मिल दी है जिस करके फिर आगे चलता है एदा एना ने पहला भी स्मगलिंग देविचे इंवाल्व रहे हैं जो फिलाल साधी इंवर्सीगेशन देविच आए सर्जड़ाइक तुसकर पड़या बाजिदे पाकिस्ताना ल पर नकेल कसने के लिए पुलिस कमिशनर स्वपन शर्मा की अगवाई में चलाएगी महिम के तहट जालंदर कमिशनर एट पुलिस पुलिस ने कारवाई करते हुए लूट पार्ट सा स्नेचिंग की वार्दतों में शामिल तीन आरूपियों को कबो करने में सफलता हासिल की है इस समंद में जानकरी देते हुए पुलिस जांच और दिकारी ने बताया कि एक ताजा मामले में मिली शिकायत की जांच के दोरा पुलिस ने तीनों आरूपियों को कबो किया गया है जो की लूट पार्ट और स्नेचिंग की वार्दतों को अंजम देती थी पुलिस ने पकड़े गिया रूपियों की पास से एक दातर नकदी वा एक आटो भी बरामत किया है फिलहाल पुलिस ने तीनों रूपियों पर मा प्यारी की जा रही है ताकि रिमांड के तुरान इंसे आगे की पुछताच की जा सकी जिससे और भी खुला से हुने की संभब ना है मान्योग शिरी स्वाकन शर्माजी आइडियस कमिशनल फुलिसी जांडर जीदे इशन रदेश्चन रिट्टी जड़ी के श्यार देविच रुट्खो तेसले अची मिली वार्दा थो रही सी उनार थे ठाल पॉंड लाई उनार स्नेचर दो काभू करन दे लाई जड़ी हगे सेंट्रल सब्वीजन देविचे कासी एंड नेम चलाई सी इसे में में देद मुखव सथाना नमी बारा तरी टीम जड़ी हगी है खाल एक एहम सफ़ता मिली है जड़ों के मुखव सथाना नमा कर दे टीम बल्लों एक कैंग जड़ा के स्नेचर कैंग सिगा उदे तेन जड़े हगे ने अपने स्नेचर असी हैं जबतार कीते हैं जीना दे नाम करंबार हरजेंदर सेंग बच्चा सनीव कमार ते काश कमार इड़े दिनों ही वस्तियां इरी द्रियान बड़े हगे ने एक आटो देते हैं अटो देते हैं मत्वर स्नेचर काती सिगे तो इनना ने जड़ी विती एक पांज चौबी दिये वार्दात कीती सिगे पुड़े स्नेच कीता सिगे और उस ताम उदे परस्ते बिट कुई दसाजार पेदी पार्थ एक रंसे सिगे और एटीम कार्ड वेरा सिगे तो बाद वेच एनना ने वेटीम कार्ड वेरा मुझूज करके खंताड़ी हैर्पिया फोदी जड़ा है का खाते देवी पड़वाया सिगे एटीम वार्दात है एक वार्दात है एक थानवे नंबर मकादमय दफ को ऐसे का षानव का 25.50 वार्दा सिगे जागि एस तो लावा इनना वेकोड पूरबिय तो प्राइंटेन वन तकनी मुष्किषटि कीती है गिया पूर अर्क वार्दा ने चौरिक प्राफ्ज सिगे ल तुर्णाबाराध थैकिया थे टोटल सादे कोड़े वन्जा ही या पी यह लॉस्टारी होगी है यह तो पुछी वार्दा थे कोई पर पांसवर पैडिसान रख अर दूसरी वार्दासी कि जी दो लाखर पीया है निचोरी बीता सीगा ओधे चिकान में यह फांसवर पैडिक सब्सक्राइब करने का मामला समने आया है दोनों करमचारियों में आई-कार्ड को लेकर यह तक्रार हुई इस दोरान बस कंड़क्टर ने पुलिस करमचारी पर धक्का मुकी की आरोप भी लगाई जिसके बाद बस करमचारी ने बस हाईवे पर लगा दी और लंबा जाम लगिया जिस कारण सवारियों को भी काफी परिशानी का सामना करना पड़ा तो वहीं खबर लिखे जाने तक पुलिस करमचारी और कंड़क्टर द्वारा एक दूसरे पर धक्का मुकी की आरोप लगाई जा रहे थी सब्सक्राइब निटा संथा है नहीं इस लुट दो साल दे जाल देनु शेम आई काड दे जाल देली जाल दै इना नहीं पुछ आइकार्ट दे बैकसाड क्यों नहीं मैं आल दीज चिप मैंशन सब कुछ मैंशन अग्या किता हुए मेरा बेल्ट नमबर मेरा नाम एस्पी शाव थे सैन सब कुछ हमुआ काई दा मेरा ड्रेस मार्क चिन सब कुछ सायन होए विने मेरे साथ सायन होए विने ओरिजिनल एक अंदे तरह दूली गेट इन्वार्व ने तुसी ठाने चलो जा किछे जित्तर थाउर्टी क्लियर करा हूना है तुसी थांदे चलो जैना वी मेंना तक कम के लिए ला मैं इस एफ यर्द वे दैट सोल ती मेंनु कंट्रोल केंदे भी जेडे कनेक्टर तेरा नंबर ले आए ओदा आइकर लेला मैंनु जाके क्या सार पिछों आइकर देदो मैंने कुणी मारी करें पिछे बैज जाके जैने मेरा इकर मैंनु बड़ रिस्पेक्टली देता अपना इकर क् करें देखो तो दे दो जाने दी बैस पाजी आगी इना इन लोग खराब हो रहे करना चौन है भी एनु एनु तुसी पहला फर्स्ट फॉलीड थिंग सा भी एनु हो इनु मलवीडा लीगल निगानु ओ शो कर्दवे बीए बैरी मलवी नकलिया या कुछ भी एनु शो के हंद हैं फार फ्रस्ट कोई औरूर्मेश आपकर पूर्स कारी पूर्मेश में घृता weakest काया ओंस्याए कर सकता हैone उन्हा नहीं और यह चाल अंदर के लैदर कॉंप्लेक्स के अधीनाते बस्ती पीरदाद इलाके में एक स्कूटर को भ्यानक आग लगने का मामला सामने आया है तो वहीं स्कूटर चालक ने भाग कर अपनी जान बचाई इस समद्ध में जानकर इदेती हुए पिडित व्यक्ति ने बताया कि वह प जलकर राख हो गया चार दिल माइ स्टाट इस्टी आठी पहुंचे तनाली इनुप हरकी बांद होई है तो आग तो रही बई दिए अचाई गालबाद होई कि ता आग किता लागी मतलों है तो आ रहे हैं अथे निसिंग होई है मैं खडी किती है मैं केक मार लगां केक मार अच्छा जो देखा थले आगलाची ने मैं सहाथ होगया है पाड्रॉल पो आया में टीख एब प्रावब्लम सि परला लगा चारा है अच्छानि आप्तों है फोड्रो ड्य चाल्गी कि तो लर यहा रहे हिए है किते हो लिए तो लेक्त ना एक्तों हो जारे है जारे है टे क पूर्वी शेत्र की ब्लॉक प्रेजिडेंट जस्वीर कोर मठारू की और से आम अद्मी पाटी के लोगसभा उमीदवार कुल्दीप सिंग धालिवाल की हक में इकट किया किया जिसमें 30 के करीब परिवार आमद भी पाटी की नीतियों को देखती हुए उसमें शामिल हो गए इस अफसर पर ब्लॉक प्रेजिडेंट जस्वीर कोर मठारू ने कहा कि इस बार वे कुल्दीप सिंग धालिवाल को भारी भाहुमत से जिताएंगी अमरिसर से हल्चल के लिए सुनील खोसला के रिपोर्ट जस्वीर कोर मठारू जी व्लॉक परिस्टेंटा हल्का इस्ट भी कार्ण बरू नक्ति अमरेको आज इदे जड़ी सी जानसदा किती है न इस अबें एंपी केंड़ जड़े ने सदाफ दीप सिंगी तालिवाल उना वस्तेशी रखी वो सब्याज दे चीफ गेस्ट उसी और नाल हलका इस्ट भी अनमेले माडम जी विल्गेट कोर जी सी ड़िए प्रिवार केंड़ी साथ हुरे रे-जिवार लूकैण जिसी ने सर्थी सरकार प्रिवाध करें आजुदि घानी हैं युम्ही विल्ली के माडमेले माडम लूकार और अले जड़े आमार्मी पार्टिक जोएं करो और साथे जड़े अंची दे कंडर में तालुगा जी एक जोन में वत्ता पांके बढ़ी में तेमाल जी कालुगा जीनियर डिस पाल सेंग आड़ी स्टेटा हूं रंजी जानने एस्टेशन तो भी मां मेंमर है एक्जूकेटर आज इननों बहुत अच्छा लगा जोन में आमार्मी पार्टिक जाविस्तार हूंगे देखिया और इनना अकाथ देखिया इस वीर कवर मतारुजी देखा रहे कि इननने अपने हल्केश इनना कम कीता है जमीनी को और ने कम कीता है इननने दो जनना जुड़गे है आज करिप्ती पैंती में करीब परवार जड़े है वह उपर शामिल की देखिया आम आदनी पार्टिक जाविस्तार नों बहुत अच्छा लगा कि इंवम धुणधाम से मण बंगला मुखी जी की उपासक श्री श्री 108 स्वामी सिकंदर जी महराज के ध्यक्ष्ता में मनाई जारी है इसी समंद में शहर के गणमानी व्यफ्तियों को मुझला मुखी जन्ती में आमंत्रित करन हे तों निमंत्रन पत्र प्रदान किये जा रहे हैं जिसके तहत विधायक रमन अरोड़ा अलप संख्यका योग पंजाब की चेर्मेन अब्दुल बहरी सलमानी आम अदमी पार्टी के जालंदर लोगसबा सीट से मीदवार पवन कुमार टीनू आम अदमी पार्टी की जालंदर शाव आलू आलिया राजकुमा अर्मदान आपनेता मुकेश सेठी पूर्व पार्ष देवं आपनेता दिपक शार्दा भारतियों चंता पाटी के जालंदर लोगसबा सीट से उमीदवार सोशीर रिंकु पूर्व सीपीयस केडी भंडारी भाजपा जिरा अध्यक्ष सोशीर शर बाजपा नेता भगवंत प्रभाकर भाजपा नेता सूरी भार्दवाच भाजपा नेता मनोज अगरवाल भाजपा नेता विनीत धीर समास सेवक दर्शन कपूर धिलो कॉंग्रेसी नेता नरेंद्र पहलवान को संपरक भियान की टीम में शामिल अश्वनी यादव अमित कुप्ता आयुष जादव कमल मुलोत्रा एवं अंकुर मुलोत्रा ने निमंतरन पत्र प्रदान किया। इस वरान सभी निताओ एवं समासीवियों ने संपर्क भ्यान की टीम को जी विश्वास दिलवाया कि वे बंगला मुखी जनती में पहुंचकर माथा टेक मा बंगला मु जनती मनाई जा लिया। पुष्णा दे निवारन वास्ते और महरानीदा शीरवाद दयान वास्ते सारे पोंचो मैं अपने वलों अपने परिवार वलों सारी सब्सक्राइब बहुत बहुत बढ़ाई देना और उत्ये आंदाने मंतरन देना जै माता जै मा बगला मुखी तौनु सार्यानुए मैं अपनी आमादुरी पार्टी वलों और गोज़ासिंगर्श्क मेटी वलों बेत्री करता है कि सोना तरीक बहुती पावन ते प्रवित्र दिन माता बगला मुखी ती जन्ती है। अपनी संसारिक यात्रपून कर गुरु चन्नों में जाविराजे हैं। उनकी आत्मिक शान्ती हितू रखे के श्री सहज पाठ साहिब जी का भोग एवम अंतिमर्दास गुरु द्वारा नौमी पात्षाही दुखनी बारन साहिब गुरु तिंग भादूर नगर जालंधर में की गी। इस मोके पर रागी जथोनी पैराग में गीतनकर स्वर्गी चरंजीत सिंग राजपाल की आत्मिक शान्ती हितू अर्दास की इस मोके पर वरिष्ट काली नेत्री बीबी जागीर कोर विधायक रमन अरोड़ा आमाद्वी पाठी के जलंधर लोकसबा सीट से उमीदवार सदस्य कुलवन्त सिंग मनन यू थकाली दल के शहरी प्रधान अम्रित वीर सिंग गुर्चरं सिंग चनी सर्वजी संह मकर स्जैप्सडासे जग्जीत सिंह गाबंगंदीप सिंग गोंगी अमर्जीत सिंग्gre osób जूग राज सिंग जग्डी गुरवचन सिंह का थूरिया मैं राजकुमार राजू एक बाल सिंग धीन्ट सा राजू मदान दविंदर अरोडा सहित राजुनितिक समाजिक वा धार्मिक वरक से चुड़े लोगों ने पहुंचकर स्वर्गी चरंजीत सिंग राजपाल को भाभीनी शर्धान चुड़ी बेंट की तो मेरी जिन्जुडिये ते जवकत्र रेड़ा मेरा जिन्जी नामते आया ते शर्धान नारक जिन्जी नामते आया ते शर्धत का ते प्रादे जिन्जी नारक कीritis डियन्जी आया मेरा क्यांते इस ते शर्धत का हुंचकर सुड़ जिन्जी बेंट का जिन्जी नामते जिन्जी बेंट का जिरो फुड़ी हो। मेरी जिन्द अपियाया मेरी जिन्द अपियाया मेरी जिन्द अपियाय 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 जिन्द अ करका मेरी दखरी दुदर हर लाय आर्ट कर दार लाय दूखर हर लाया है करका मेरी दुदर हर लाय, करका मेरी दंगे सब जाए मिरो सच गुल को मेरी दुंदरी सब जाए मिरो सच गुल को मेरी जिन जुडिये एड़ोकेट जोगिंदर सिंग भाटिया जोकी अपनी संसारी की यात्रा पूर्ण कर गुरू चन्नुमी जाविराजे हैं उनकी आत्मिक शांती ही तो कीटने वमा अंती मर्दास गुरु द्वारा सिंग सभा मॉडर डाउं च्टालंधर में कीगी इस मौकेट पर रागी जथोनी पैराग में की तनकर स्वर्गी एड़ोकेट जोगिंदर सिंग भाटिया की आत्मिक शांती ही तो अरदास की इस मौकेट पर शेहर की राचनेतिक धार्मी के वम समाचिक वरक से जड़ी लोगों ने पहुंचकर स्वर्गी एड़ोकेट जोगिंदर सिंग भाटिया को श्रधा सुमन अर्पित की जय लो, भाटिया की जय वर्गीया के वर शांती ही 5 कि ये बने सुफने समान कि ये बने येसा सुफने येसा कि ये बने येसा सुफने येसा कि ये बने सुफने समान जी वाल आस फो दिवाल आस पंद संहार जी वाल आस फंद संहार कल्ब क्यार के कार, कल्ब कार स्वोई कल्ब क्यार, बिकार मरहर, तर्ग नारं सोई कहल कभी जगी बन ऐसा, दुधिया नाही कोई क्यार कभी जगी बन ऐसा, दुधिया नाही कोई दुधिया नाही कोई दुधिया नाही कोई जी मन सुपन समाल, जी मन सुपन समाल दुधिया नाही कोई जी मन सुपन समाल जी मन सुपन समाल जी मन सुपन समाल साथ कर हम दाख दीनी साथ कर हम दाख दीनी जोट पर्बन दाख जोट पर्बन दाख जोट पर्बन दाख जग़ी बन ऐसा सुति जैसा हम गोड़ा के ताम धना नाता है, हम आना नाता है। और अब अन्त में हलचल की गतिविदियों पर एक नजर फिर से होश्यारपुर के दस्वहा शेत्र के गाउं कोलिया में एक व्यक्ति का शब घर के बरामदे से हुआ बरामद पुलिस सत्या की जतार ही आशंका पठानपुट के रावी दरिया में पांच दिन पहले निपाली युवक का शब फूल कर आया उपर गोता खुरों ने शब को निकाला बाहर गुर्दासपर पुलिस ने अलग अलग जगों से तीन आरूपियों को किया कबू एक किलो चार सो बीज ग्राम हैरोईन एक पिस्तॉल मैगजीन बार हैं चिंदा रोंद और एक गाड़ी की बरब इसके साथ ही अब तक कीगतिवी दियास मब्त होती है और तासा चौंकर के लिए देखते रहे हैं कर दो इस घर जो है अब कर दो झाल